हे गाईस वेलकाम बेक माई टूक चैनल लली दिवांगयान में आप सभी का स्वागत हैक और नए वीडियो में तो गाईस इस वक्त मैं पहुंच चुका हूँ आउंधी गाउं में आउंधी जो गाउंधी जो गाउंधी पढ़ता है आपका भिलाई तीन से लगबग 5-6 गौ अब दियार किया जारा है और इस वर नवरातरी जो स्टारट होने वाला है 15 से स्ट्राट होने वाला है तो यहां पे किस तरह से three जो मूरती count हुआ उसकी बारे में थोड़ सा आप लोगों को पहूंचे हूँ तो यहां पे अभी हम लोग पहुंचे हुए बलाच चक्रधार और आप लोगों को फूरी जनकरी देने वालों को यहां पर बसक्तना तयार हुआ मैं बतला दूँगा परम गेगा नहां पर यहां पर पूछ का बतला रहे थे भाजिया अब मांतराणि को दखलाने वालों जूले आगे बढ़ते हैं यहां पर लिखा हुआ है स्री राम संस्कृति कला केंद्रा लिखा हुआ लेकिन यह जो गोदाउन है बल्ला चक्रधारी जी का है तो चलिए अंदर चलते हैं और आप लोगों को जो है दिखलाते हैं यह गेट है चलिए और यहां पर आप लोग देख सकते हैं मातारानी जो है तैयार हो रहे हैं यहां पर देख सकते हैं अभी मिट्टी का काम बस हुआ है यहां पर आप लोग देख सकते हैं सामने में यह है मातारानी और यहां पर देख सकते हैं सेर है और दोनों साइड में आपको सेर नजर आला होगा और यहां पर है मातारानी बहुत सुनर लग रही ह अभी सिर्फ मिट्टी बस से काम हुआ है, कलर अभी नहीं हुआ है कलर जो है बोर रहे हैं भीयाजी से मैं बाचित किया हूँ तो लगभग 10 से 12 तरी तक कंपिट होई जांगे क्योंकि पंधताई को मातारानी जो है इसाफना होने वाली है इहाँ पेच सकते हैं राक्षा से है लगत्क है, तो राक्षा संदर मूर्टी वह आप देखे और यह बल्लाच्इक्टाधर्यid přेह पास है और यहाँ पेख मूर्टी और है À इसमें सिर्फ वायल्जिशाग बाश होगा है यह देखें और यहां पर बड़ा सफीर है आप लोग देख सकते हैं सुन्दर मुर्थी है और इनके अगर हाइट अगर बात किया जाए तो लगभग यह मान के चलो उनसे साथ फिट के आसपास में जबादे बड़ा मुर्थी नहीं है और बहुत सुन्दर लगज़े अभी सिर्फ वायर चाग बशे है और जाएरा से बारा कर इसको यह जो है फैनल क्लर हो ही जाएंगे टूर्श तरम आएंगे और आप लोगों को जो है जिख लाएंगे एक म अब आख़ने के बाद स्रिंगार होने के बाद और बहुत ही प्यारी लेगे गी तो इस टाम आएंगे जरूर और आप दिखलाएंगे यह देखो और यहां पर तयार किये जा रहा है यह देखो अभी इसमें सिर्फ जो है मिट्टी वगड़ा है ब्स लगा रहा है तैरा बांदने के बाद में उसके बाद जो है इसमें कलरोगरा करेंगे अच्छा लगेगा और बहर weekends धांचा जो है तियार किये जा रहा है आगे में यह देख सकते हैं फिर आल इसमें वह सारे जो काम है ना वह बच्चे हुए है वह आएंगे नेस्टैम में और आप लोगों को जो है दिख लाएंगे यहां पर जो है मसीनों करे चल रहे हैं ना कलर के लिए तो इसी का आवाज है यहां प्यार है और यह वाला मूर्ती को दिखा देता हूं है यह देखे और सुंदर लग रही है माता लेकिन क्या करें इसमें जो है धका हुआ है यह देखो पॉलिफिन से यह देखो यह लगवा कमिट हो चुके हैं चोटा सा मूर्ती है ज्यादा बड़े नहीं करे करे यह पांच पिट के आसपास में ही है यहां भी चुटी-चुटी मूर्ती तियार हो रहा है यह देखो यह माता रानी दुर्गा का तुनी लग रहे हैं लशी माता हो सकते हैं यह देखो कलर होगे ना तो पता चलेंगे आप लोगों को दिख लाएंगे चल यह आगे बढ़त के गोदाउन यहां पर दुसरे गोदाउन में अपन चलते हैं यहां पर लगबग देखा जाये तो अबसे 3-4 मूर्तिया ज्यादा मूर्ति नहीं है और इस वाले गोदाउन में आपन पहुंच चुके हैं यह देखे किहां पर माता रानी देख सकते हैं बहुं सुन्दर थे सितना पर यहां पर देख सकते हैं और फिछ़ए का बैड लूआजी वहान आप देख सकते हैं लेकिन अभी ज्ञानर का बचा हुआ है इतना काम हुआ है यहां पर अब यह देखूए दोनो शेड्स सेदूर बिच 00 hr ऑपर में गणाल अाप देह लग रही है और दोनों सेड में से रख को भी ढख कर रख दिये गया है पॉलिक infinite यहां पर मातारानी दिए बहुत सुन्दर लग रही है आगे बढ़ते हैं यह वाला मातारानी अभी त्यार हो रहे हैं अभी इसको पंप्रिफोने में इन से चाड़ दिन लगेगा देखो मैं आप लोगों को जो है फोटो दिखलाता हूं यह देखो यहां पर जैसे फोटो दिया है ना उसी तरह से यह अगरा कुछे भी नहीं हुए है चलिए उससे आगे बढ़ते हैं अपर यहां भी जो है लगबग तैयार हो चुके हैं कलर भी हो गया है इसमें बस रिंगार काम बच्चा हुआ यहां पर और आख अगर काम बच्चा हुआ है वो भी लगबग वो से तिन दिन में हो यहां पर देखें मस्त सुन्दर सी लग रही है मातारानी सैड से दिख लाता हम आप लोगों को यह देखें दोनों सैड में सेर हैं डीश में मातारानी और पीशे का डिजाइन आप लोग देख सकते हैं बहुत सुन्दर लग रहा हैं मस्त सेव दिये हुए हैं और यह डिज भाया जी से मैं बाचित किया हूं तो बता रहते हैं कि यहां की मूरतिया भिलाई और राय पुड़ जा रहा है यह देखो यहां पर कुछी मस्तप्यारी लग रही है हमारी मातारानी और यह लगभग अराम से 10 फिट के आसपास में ही हो गया 10-12 फिट के आसपास में यह देख करेंट करके बताएगा इसकी आप लोगों को जो है कैसर लग रहा है और यहां मैं बल्ला चक्राधारी जी के पास में पहुंच हूं अगर आप लोगों को अगर मूरति है तो वह भी बताएगा कि आप लोगों का मूरति कौन से है बाकी मैं डिटेल नहीं पूछ रहा हूं जी से कि कहां कहां मूरति जा रहा कर गए बस उन्होंने बताया है कि यहां का जो मूरतिय भेलाई और रायपूर जा रहा है यह देखे यह वाला मातरानी है जो है त्यार हो गया है यह देखिए यहां पे सामने में से बीशे मातरानी उपर में कौन सा है संकरवाने के काली मा तो यह देखें उपर में काली माता है फिर हला भी पॉलितिन से भी ढखा हुआ है तो अच्छे से नहीं दिखा दे रहा है बाकी हल्क मैं अपने से देख रहा हूं तो मस्तर प्यारी लग रही है मातारानी यह देखें चल यह आगे बढ़ते हैं और भी मुर्ती है यहां पर यह देखें लोग देखिए यहां पर जो है सांचे उग्रह में जो है यह सब बनाया जा रहा है यह देखो यहां पर हो वितान यह देखें यहां पर सुनर लग रही है मातारानी सामने से दिखलाता हूं मैं यहां थोड़ा से जगा के कमी के कारण आपको जो है दिखलाती न यह जो सुनगाइगी यह पर उपरेंग जो है माता जी के सीर है एक दो Draw 5 यहां पर उपर उपर उन्हें भी तरीक पार इसर पांच है पार डाओ इससान है यहां देखते कि यह देखे और यह देखिए सेरी आपर कम के दारउने कि और सुम्दर कर और अंदर मुद कर और वहां पर भी देखे काफ़ी जो है औल्म तियाaround यहांपर देख सकते हैं अब सीर्फное मिट्टी बेरा साइब काम इसमें हुआ है और इस तरफ में जो है गनेज भगवान जी है और यहां पर सामने में माता रानी और यहां नीचे में है सेर यह दिखें और यहां पर राक्षेश इसको बनाया जा रहा है यहां पर यह देखो यह देखे यह वाला जो मुर्ती है ना बहुत सुन्दर लग रहा है इनके अगर है अगर बात के जा मातारानी की तो लगभाग 10 से 12 फिट के आसपास में है और यहाँ पर राक्षा से सामने में यह देखो अभी सिर्फ कलर हुआ है जो है अभी स्रिंगार के काम बचा हुआ है आगे बढ़ते हैं यह वाला जो मुर्ती मैं आप लोगों को जो है दिखला दिया हूँ और इस सरफ की मुर्ती को आप लोगों को जो है दिखलाते हैं यह देखें यहाँ पर जो है मातारानी जो है ना सेर में बैठी हुए यह देख सकते हैं बहुत सुन्दर लग रहा है य देखो और यह वाला देख सकते हैं लगवा कंप्रेट होई गया है इसको भी जो है पॉलिथीन से ढखा हुआ है यह देखो और यह वाला मुर्ती देखे भी यह भी मसे सुन्दर लग रहे हैं कलर होंगे न तो और अच्छा लगेंगे अभी तो फिर हाल इसको देखो हलका बहुत सारे में ब्लोक दिख लेख लाएंगे तो अब लोगों आप लोगों को अच्छा लगा तो लाइक करना चनल को सब्सक्राइब करने बहुँत है आप लोगों को नेश्टे वीडियो में